Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम पढ़ रहे हैं chapter number six physical and chemical changes. हमारे आसपास बहुत सारे फिजिकल और केमिकल चेंजेस होते ही हैं। फिजिकल चेंजेस जिनके बारे में मैंने आपको बताया था कि ऐसे चेंजेस जिसमें किसी चीज़ का, किसी सब्सटेंस का कलर, शेप, साइज चेंज हो जाए, वो फिजिकल चेंज होता है। और फिजिकल चेंज के बाद हमें कोई नई चीज़ नहीं मिलती, मतलब जो सब्सटेंस है जो किसी और फॉर्म में या स्टेट में चेंज हो गया है, लेकिन उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है ना वो वैसी की वैसी रहती है। या आप इतना बस समझ लीजिए कि कोई भी एक नया चीज़ उससे फॉर्म नहीं होती। लेकिन केमिकल चेंजेस क्या होते हैं? केमिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिससे आपको कोई एक नया ही सब्सटेंस मिल जाए। क्योंकि केमिकल्स में क्या होता है, आपने एक केमिकल मिलाया, दूसरा केमिकल मिलाया, उसमें रिएक्शन हुआ और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वो अपनी प्रॉपर्टी को ही चेंज कर देता है। मतलब अगर आपने खट्टा मीठा मिला दिया तो उसका जो ओरिजिनल टेस्ट था वो जाकर के कुछ और ही बन जाएगा। अगर मैंने एसिड्स को मिला दिया और सॉल्ट को मिला दिया तो दोनों मिलने के बाद कुछ और ही तरीके का सब्सटेंस हमें देंगे। ठीक, जैसे कि हमारे डाइजेशन, डाइजेशन का जो पूरा आपका सिस्टम है वो एक केमिकल रिएक्शन को ही बताता है। ठीक है, तो आई होप फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज के बारे में आपने पुराना वीडियो देख लिया होगा, जिससे आपको मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स बताए थे ताकि आपको याद रहे कि फिजिकल चेंज क्या होता है और केमिकल चेंजेस क्या होता है। ठीक है, आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो रिलेटेड है केमिकल चेंज के। ठीक है, rusting, टॉपिक का नाम क्या है? Rusting. वेल, rusting ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा। क्यों? क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम हमारे घर के आसपास क्या करते हैं, मान लीजिए कि हमने हमारे रूफ पर आयरन के कुछ पीसेस को रख दिए या कुछ ऐसा सामान जो कि आयरन का हो और हमारे काम का ना हो, हमने उसे ऊपर छोड़ दिया। थोड़े दिनों बाद आप क्या देखोगे, मतलब एक दो तीन हफ्ते बाद आप ये देखोगे कि धीरे धीरे में उसमें कुछ डॉटेड फॉर्म का ब्राउन ब्राउन से स्पॉट बनना शुरू हो जाते हैं। और अगर आपने उसको वैसे ही रहने दिया तो आप क्या देखोगे, आप ये देखोगे कि वो जो ब्राउन मटेरियल था जो कि आपके आयरन के पीस के ऊपर बन रहा था, धीरे धीरे वो पूरे आयरन पर फैलना शुरू हो जाएगा। और समय के बाद अगर आप देखोगे तो क्या होगा कि जो आयरन का पीस वहां पर पड़ा हुआ था, ठीक है, पहले आप उसको जब उठा के देखते थे और उसको तोड़ने की कोशिश करते थे तो आपसे टूटता नहीं था, लेकिन जब उस पर इस तरीके का ये जो ब्राउन कलर का एक शेड आ चुका था तो धीरे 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 आप देखोगे कि वो थोड़ा सा गल जाएगा। गल जाएगा मतलब उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। और जब आप उसको इस तरह से ट्विस्ट करके देखोगे तो ट्विस्ट करने के बाद आप ये देखोगे कि वो आसानी से टूट भी जाएगा। तो वेल, ये जो ब्राउन स्पॉट्स थे जो कि पूरे तरीके से फिर फैल गए थे, वो क्या होते हैं, वो होता है रस्ट, जिसको हम हमारी हिंदी लैंग्वेज में जंग कहते हैं। ठीक है, तो वेल ये रस्ट आपने कई बार देखी होगी। कहाँ कहाँ देखी होगी? वेल, आपने देखी होगी कहीं गार्डन्स में अगर आयरन की बेंचेस हैं, स्टील की बेंचेस हैं, या फिर ऐसी कुछ आपकी गाड़ियों में पहले क्या होता था कि लॉक लगाने के लिए नॉर्मली लोग इस जंजीर का यूज़ करते थे, जंजीर वर्ड तो सुना होगा, ठीक है। तो ये जो चेन होती है जिसको अपन जंजीर भी कहते हैं, वो भी अगर खुले में रख दी जाए तो क्या होता है, थोड़े टाइम के बाद उसका कलर चेंज होने लग जाता है, जिसको अपन जंग कहते हैं। हम ये कहते हैं कि उस मटेरियल के ऊपर जंग लग चुकी है, रस्ट लग चुकी है। तो वह ये जंग जो है वो एक्चुअल में कैसे होती है? तो ये जो जंग है ना, एक्चुअल में ये एक केमिकल रिएक्शन है। आप सोचेंगे केमिकल रिएक्शन कैसे, हमने तो हमारे बस आयरन पीस को रखा था, उसके ऊपर तो हमने कोई भी चीज़ नहीं डाली, तो फिर ये रिएक्शन कैसे हो गई? तो भाई ये जो rusting है ये एक्चुअल में कौन सी रिएक्शन है? ये जो rusting है ये रिएक्ट करती है ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ में, या आप कह सकते हो ऑक्सीजन और वाटर के साथ में। जब ऑक्सीजन और वाटर को आप आयरन पीस पर डाल दोगे, कुछ समय के बाद उसमें एक रिएक्शन होती है जिससे बनने लगते हैं आयरन ऑक्साइड। क्या बनेंगे? आयरन ऑक्साइड, और जिसको हम नॉर्मल कहते हैं कि वो रस्ट है। क्लियर? ये जो रस्ट है ना, अगर किसी भी सामान पर लग जाती है तो धीरे-धीरे इस रस्ट की वजह से उसकी जो स्ट्रेंथ है वो धीरे-धीरे कम होने लगेगी, मतलब आसानी से वो टूटने लग जाएगा। आपने तो देखा ही होगा कि अगर जंग लगा हुआ कोई पाइप बहुत दिन तक पड़ा हुआ है, ठीक है, स्टील का पाइप है या कोई ऐसा पाइप है, ठीक है, तो धीरे-धीरे क्या होता है कि वो उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी और आप उसको आसानी से तोड़ भी सकते हैं। इवन कई बार तो क्या होता है कि बच्चे खेलते-खेलते अगर उस पर पैर मार दें तो वो थोड़े पाउडर फॉर्म में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो वेल आज ये जो टॉपिक है ये है रस्ट। रस्ट के बारे में मैंने आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन दी, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको याद रखना है वो क्या है, चलिए वो देख लेते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि रस्ट जिस केमिकल प्रोसेस से बनता है वो केमिकल रिएक्शन होती क्या है, और फिर हम ये जानेंगे कि भाई ये जो रस्ट है जो हमारे इतने सारे चीज़ों को अगर ख़राब कर रही है तो इससे प्रिवेंशन किस तरह से मिले, हम इसको किस तरह से बचा सकते हैं हमारे सामान को कि उसमें जंग ना लगे या रस्ट ना लगे। तो चलिए पहले तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रस्ट के बारे में क्या है वो जान लीजिए। Rust is formed when iron is exposed to oxygen in the presence of moisture. ठीक है, अब आयरन या फिर आयरन का कोई भी अलॉय, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है एक वर्ड, और an alloy of iron. Alloy मतलब होता है आयरन के तरह ही या आयरन से बनने वाली और भी मेटल्स। ठीक है, तो कोई भी आयरन, स्टील, ठीक, ये सारी चीजें, इन सारी चीजों के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ आयरन की ही नहीं। तो भाई कोई भी आयरन या फिर आयरन का अगर आयरन से ही बनने वाले और भी जो अलॉय होते हैं, अगर हम उनको कहाँ छोड़ दें, अगर आप उसको खुले में छोड़ दें तो ऑक्सीजन और मॉइस्चर की प्रेजेंस से उनके ऊपर रस्ट फॉर्म होना शुरू हो जाती है। This reaction is not instantaneous, rather it take place over a long period of time. आपको याद रखना है कि ये जो प्रोसेस है वो तुरंत नहीं होती कि मान लीजिए आज आपने रात में सामान अपना बाहर छोड़ दिया या दिन में बाहर सामान छोड़ दिया और दूसरे दिन आप देखो तो उसमें जंग लग जाए, ऐसा नहीं होता। इसमें एक टाइम लगता है, एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन लगता है।
और ये डिपेंड करता है कि बाहर कितनी ज़्यादा मॉइस्चर है। अगर बारिश के टाइम में आप कोई सामान छोड़ दोगे तो आप देखोगे कि उसमें रस्ट जल्दी लग जाती है, लेकिन अगर यही चीज़ आप गर्मियों में या ठंड में थोड़ी देर छोड़ देंगे तो उसमें रस्ट थोड़े दिनों बाद लगती है, क्योंकि मॉइस्चर तो ऑलरेडी हमारे एटमॉस्फेयर में रहता है। तो जहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो और जब आपका रेनी सीजन होता है तो उस कंडीशन में रस्ट जल्दी लगती है क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो क्या पॉइंट याद रखेंगे? Second point, this reaction is not instantaneous, rather it take place over a long period of time. ठीक है, Iron oxide are formed when oxygen atoms combine with iron atoms. जब ऑक्सीजन के एटम्स, क्योंकि हमने क्या बताया आपको, एयर प्लस मॉइस्चर के साथ रिएक्शन होती है, तो हमारे एटमॉस्फेयर में कौन सी एयर है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन जब आयरन के एटम्स के साथ, ऑक्सीजन के एटम आयरन के साथ जब रिएक्ट करते हैं तो उससे बनता है क्या? आयरन ऑक्साइड। क्या याद रखना है आपको? आयरन ऑक्साइड। ऑक्साइड ऑक्सीजन के साथ मिला इसलिए ऑक्साइड। ठीक है, सो आयरन ऑक्साइड फॉर्म होता है। The bonds between the iron atom and in the object और structure are weakened as a result. ठीक है, अब वेल क्या होता है कि जब आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है आयरन का एटम, तो उनके जो बीच के बॉन्ड होते हैं वो धीरे धीरे वीक हो जाते हैं। अब ये बॉन्ड वाली चीज चीज क्या है ये समझिए। तो वेल आपको ऑल ऑल दो आप ये चीज़ ना थोड़ी जब और हायर क्लास में जाएंगे तो और डिटेल में पढ़ेंगे, बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि जितने भी सब्सटेंसेस होते हैं, चाहे वो मेटल्स हो या अगर अपन लिक्विड की बात करें, चाहे वो लिक्विड हो या हमारा मेटल हो, हर चीज़ क्या है, हर चीज़ जो है वो एटम्स से मिलकर के बनी होती है। ठीक है, छोटे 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 एटम से मिलकर के एक बड़ी सी चीज़ बनी हुई है। इन एटम्स के अंदर एक ही, मतलब ये जो आपकी जो भी चीज़ होती है उसमें एक ही एटम नहीं होता, उसमें कई एटम्स होते हैं जो कि आपस में मिल करके एक पूरा स्ट्रक्चर बना लेते हैं। ठीक है, जितना ज़्यादा ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए रहेंगे उतना ज़्यादा उस मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ती है। जब ये दोनों इनके बीच में जो एटम्स हैं, जब ये जुड़े हुए रहने का मतलब क्या होता है, उनका आपस में बॉन्ड बना लेना। ठीक है, तो जब ये एटम आपस में बहुत अच्छी तरीके से बॉन्ड बनाते हैं तो उनकी स्ट्रेंथ जो है ना मटेरियल की, वो बढ़ी हुई रहती है। लेकिन जब रस्ट वगैरह आ जाती है तो जो इनका बॉन्ड है ना वो थोड़ा सा लूज हो जाता है। ठीक है, तो रस्ट की वजह से क्या होगा कि जहाँ पहले एक मटेरियल को आपको तोड़ना मुश्किल था, लेकिन रस्ट ने क्योंकि एटम्स के बीच के बॉन्ड को ही लूज कर दिया, तो इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से वो आसानी से टूट जाता है। अब रस्ट कैसे कर देती है, तो आयरन के एटम बन जाते हैं आयरन के ऑक्साइड्स, क्योंकि वो किसके साथ मिल जाते हैं, ऑक्सीजन के साथ में। ठीक है, तो मतलब उन्होंने बॉन्ड कहीं और ही बना लिया और जो मेन बॉन्ड था जो कि एक मटेरियल को बना रहा था वो लूज हो गया। क्लियर?
चलिए, तो इतनी चीज़ समझिए बस कि जब आपके जो मॉइस्चर कंटेंट है वो एटम्स में जाते हैं तो एटम जो आपस में बहुत अच्छे से जुड़े हुए हैं वो थोड़े से लूज़ हो जाते हैं। लूज़ होते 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 इतने लूज़ हो जाते हैं कि भाई वो बिल्कुल वीक हो जाएगा और कभी-कभी तो जो आपका आयरन का एलॉय है या आयरन खुद है वो भी छोटे-छोटे पार्टिकल में आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब पाउडर फॉर्म में भी कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? तो भाई ये रस्ट थोड़ी सी खतरनाक चीज़ है, अगर आपको सामान को अपने बचा करके रखना है तो रस्ट नहीं लगने देना चाहिए। तो पहले फिलहाल आपने जान लिया कि रस्ट कहाँ से लगती है, क्या होती है रस्ट। क्लियर? आपको कुछ एग्जाम्पल्स मैंने ऑलरेडी बता दिए कि आपके घर में पड़ा हुआ कई दिनों का सामान, उसमें आपको जंग दिख जाएगी। कौन से सामान में दिखेगी? जो कि आयरन या उसके अलॉय से बने हुए हों, ठीक है, स्टील के सामानों में दिख जाएगी, ठीक। सो ये जो रस्ट है इसके लगने का क्या सिर्फ मॉइस्चर ही कारण है? वेल, आपको ये पता होना चाहिए कि रस्ट कब आती है। तो जब भी किसी सामान का या फिर अपने मेटल का पीएच वैल्यू बढ़ जाए, ठीक है, पीएच वैल्यू मैं ऑलरेडी आपको समझा चुकी हूँ, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो जितना ज़्यादा हाइड्रोजन कंटेंट बढ़ जाएगा ना, उतना ज़्यादा जंग लगने की या रस्ट लगने की कंडीशंस बढ़ जाती हैं। तो हाइड्रोजन कंटेंट बढ़ता कैसे कैसे है? तो भाई जब अगर मॉइस्चर हो तब बढ़ेगा, या अगर आपने उसके ऊपर एसिड डाल दिया तो पीएच वैल्यू बढ़ जाएगी। आप देखेंगे कि अगर आपने स्टील को, आयरन को अगर आपने एसिड और डाल दिया ना उसके ऊपर, तो ये रस्ट को हटाने का तो काम करता ही है, साथ ही साथ उस एसिड के कारण रस्ट इन फ्यूचर और जल्दी भी लग सकती है, क्योंकि सामान का पीएच वैल्यू चेंज हो चुकी होती है। इसके अलावा सॉल्ट, सॉल्ट में भी क्या होता है, सॉल्ट की वजह से भी जो रस्ट है ना वो और जल्दी बढ़ जाती है और जल्दी लगना शुरू हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे नॉर्मल वाटर में अगर आपने कोई आयरन का या फिर आयरन का पीस अगर डाला हुआ है तो वो इतनी जल्दी नहीं जंग खाएगा जितनी जल्दी आपने सी वाटर के में अगर किसी सामान को डाल दिया तो, क्योंकि सी वाटर में होता है सॉल्ट और सॉल्ट के कारण जो रस्ट है वो बहुत ज़्यादा जल्दी प्रोड्यूस हो जाती है। क्लियर? तो चलिए फिलहाल हमारे लिए जो ज़रूरी है जानना कि रस्ट कैसे आती है, तो मैंने आपको बताया जब हम इसे एनवायरनमेंट में मॉइस्चर या ऑक्सीजन के कांटेक्ट में खुला छोड़ देते हैं तो धीरे-धीरे उसमें रस्ट बनना शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि आयरन के एटम आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं। क्लियर? दूसरी चीज, मॉइस्चर के अलावा और भी ऐसी चीजें होती हैं जिसके कारण रस्ट जो है वो बहुत जल्दी जल्दी बनना शुरू होती है। जैसे अगर एसिड कंटेंट लगा दिया जाए मेटल के ऊपर, या फिर अगर अपन ने उसको सॉल्टी वाटर में रख दिया, और जितना ज़्यादा ह्यूमिडिटी या पानी होगा उतनी जल्दी रस्ट जो है वो बनना शुरू होती है, या फिर उतनी जल्दी जो आयरन एटम है वो आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। क्लियर? तो ये तो हमने एक डेफिनेशन जान ली और ये समझ लिया कि जो आयरन के ऊपर रस्ट है वो इंस्टेंटेनियसली नहीं लगती बल्कि एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में लगती है। अब चलिए जान लेते हैं कि इसकी केमिकल रिएक्शन को अगर मुझे लिखना है तो केमिकल रिएक्शन क्या होगी।
चलिए, तो the process of rusting can be represented by the following equation. अगर हम एक केमिकल रिएक्शन लिखें, क्योंकि ये कैसी प्रोसेस है, ये एक केमिकल रिएक्शन है, ये एक केमिकल प्रोसेस है, ठीक है। सो इसकी एक केमिकल रिएक्शन होती है, जिसमें भी केमिकल प्रोसेस होती है ना, मतलब जिसमें भी केमिकल रिएक्शन होते हैं या केमिकल चेंजेस होते हैं, उनकी अपन को एक रिएक्शन लिखनी होती है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले तो आयरन, आयरन का जो केमिकल नाम है उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, Fe से। ऑक्सीजन के लिए O2 use करते हैं, आपको पता ही है। तो जब आपने आयरन में क्या-क्या मिक्स कर दिया, आयरन में जब आपने ऑक्सीजन को मिक्स कर दिया और H2O को मिक्स कर दिया, तो ये क्या में, किस चीज में कन्वर्ट हो जाएगा, रस्ट में। और आपको क्या मिलेगा, Fe2O3, ठीक है, ऑक्सीजन का O2 और यहाँ से वा, आपके वाटर का O मिलकर के O3 हो जाएगा। तो Fe2O3 होता है आयरन ऑक्साइड, जिसको हम रस्ट कहते हैं। तो क्लियर हुई आपको एक रिएक्शन, क्या रिएक्शन है, Fe plus H2O plus O2, इसको अगर आप मिला दोगे तो आपको मिलेगा Fe2O3, जो कि क्या होता है, जो कि होता है जंग या फिर रस्ट। क्लियर? तो ये रिएक्शन आपको याद रखनी है। कौन सी reaction, chemical reaction of rust. Okay, rust बनने की chemical reaction. For rusting, the presence of both oxygen and water or water vapor is essential. Well, rust कभी लग, कब लगती है? जब हमारे आसपास क्या हो, ऑक्सीजन या वाटर, मतलब मेटल के आसपास ऑक्सीजन या वाटर का होना जरूरी है। या वाटर अगर नहीं भी है, ह्यूमिडिटी की कंडीशन है, तो भी ये जंग लगने की जो प्रोसेस है वो पूरी हो सकती है। In fact, if the content of moisture in the air is high, which means if it is more humid, rusting becomes more faster. जैसे मैंने आपको बताया कि आपको क्या पॉइंट याद रखना है कि जितना ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट होगा उतनी जल्दी जो है हमारी जंग लग जाती है। जैसे मैंने आपको किसका एग्जाम्पल बताया, मैंने बताया रेनी सीजन का। रेनी सीजन में नॉर्मली जो है वो आपकी फंगस भी ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाती है क्योंकि मॉइस्चर बढ़ जाता है। और दूसरी चीज़ अगर अपन केमिकल चेंजेस में देखें तो और क्या चेंज होता है, रस्ट बनना बहुत जल्दी शुरू हो जाती है। तो अब रीज़न समझ में आ जाएगा कि अगर आपसे किसी ने बोला कि भाई बारिश के टाइम में बहुत जंग लगती है, तो आप बता देना हाँ भाई लगती है, क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट बहुत बढ़ जाता है एटमॉस्फेयर में। तो ऑक्सीजन और मॉइस्चर मिलकर के आयरन में क्या करते हैं, आयरन को आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट कर देते हैं, जिसे हम कहते हैं क्या, हम जिसे कहते हैं रस्ट। क्लियर? तो ये तो हमने पूरी प्रोसेस देख ली कि भाई रस्ट बनता कैसे है, रस्ट होता क्या है। अब बात ये आती है कि इससे बचा कैसे जाए, इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या-क्या तरीके हैं। तो आयरन के को rusting से बचाने के लिए या उस पर जंग ना लगे इस चीज़ से करने के लिए हम क्या करते हैं। वेल, आपने देखा होगा कि हर साल हम दिवाली मनाते हैं। दिवाली में क्या करते हैं, हमारे यहाँ जितने भी आयरन के, स्टील के या एल्यूमिनियम के, अपने मतलब स्टील के बेसिकली अपने गेट्स जो होते हैं, ठीक है, हम क्या करते हैं उनको पेंट करते हैं।
पेंट में कुछ इस तरीके के केमिकल्स होते हैं ना जो कि आयरन को आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट नहीं होने देते, ठीक है। तो इसीलिए हर साल क्या करते हैं अपन, पेंट करते हैं, क्योंकि जितना आप पेंट करते जाओगे अपने गेट्स पर, अगर लोहे के गेट है आपके घर में, आयरन का गेट है, आप देखते होंगे हमारा जो मेन गेट है वो जनरली आयरन का ही बना होता है या आयरन एलॉय का बना होता है। तो अगर आप उस पर पेंट करना छोड़ देंगे तो उसमें रस्ट जल्दी लग जाएगी क्योंकि वो ऑलरेडी बाहर होता है। लेकिन हर साल क्योंकि अपन क्या करते हैं उसके ऊपर पेंट करते जाते हैं, तो जितना अच्छे से आप पेंट उस पर करते रहेंगे वो उसकी जो ड्यूरेबिलिटी है, जो उसका ड्यूरेशन है, उसका लाइफ स्पैन जो है वो बढ़ जाएगा, मतलब वो ज़्यादा दिनों तक चलता रहेगा, ठीक है। तो पहला क्या है कि आप rusting को कैसे बचाते हैं, तो rusting को प्रिवेंट करने का एक तरीका है कि आप पेंट कर दें। जैसे कि कहाँ कहाँ हम पेंट करते हैं, तो एक एग्जांपल मैंने आपको बताया कि हम हमारे जो मेन गेट होता है हमारे घरों का, उस पर जनरली पेंट करते हैं। तो पेंट करने से दो तीन चीज़ें हो जाती है, एक तो हमारी खूबसूरती भी बढ़ जाती है गेट की, और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसको हम रस्ट से बचा लेते हैं, ताकि जो मेटल है अंदर का वो डायरेक्ट किसके एक्सपोजर में ना आए, डायरेक्ट मॉइस्चर और ऑक्सीजन के एक्सपोजर पर ना आए। उसके बीच में आपने कोटिंग लगा दी तो जो ऑक्सीजन या मॉइस्चर कंटेंट है वो मेटल तक नहीं जाएगा और रस्ट होने की कंडीशन जो है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो और एग्जांपल्स जहां पर अपन ये जो पेंट करते हैं, जैसे विंडोज की ग्रिल पर, ठीक है, आपके घरों में जो विंडो है उसमें ग्रिल जो लगी होती है उस पर पेंट करते हैं, रेलिंग्स पर, आयरन के जो ब्रिजेस होते हैं उन पर पेंट किया जाता है, स्टील फर्निशिंग्स पर, रे, रेलवे कोच के कोचेस जो होते हैं उनमें हम लोग पेंट करते हैं, and the bodies of automobiles, buses and trucks, ठीक है। अब भाई जितने भी हमारे ऑटोमोबाइल सिस्टम होते हैं, चाहे वो बस हो, ट्रक हो, ठीक है, पहले अब आप कार की बात करें तो आजकल कार जो है वो आयरन मटेरियल से नहीं फाइबर बॉडी की होती हैं, ठीक है। लेकिन पहले की जो कार्स होती थी उसमें आयरन का यूज़ ज़्यादातर किया जाता था, तो आप देखते होंगे कि उनके नीचे कहीं जंग लगना शुरू हो जाती है, ठीक है। लेकिन बसेस में, ट्रक्स में अभी भी हम आयरन का यूज़ करते हैं या आयरन अलॉय का यूज़ करते हैं, तो इसलिए क्या किया जाता है, टाइम टू टाइम उनकी भी पेंटिंग, डेंटिंग की जाती है। क्लियर? तो पहला तरीका क्या है, पहला तरीका है कि हम क्या करें, rusting of iron से बचाने के लिए हम पेंटिंग कर सकते हैं, पेंट का यूज़ कर सकते हैं। देन क्या है, rusting of iron can be prevented by applying the grease और ऑयल, ठीक है। फिर अपन क्या कर सकते हैं, ग्रीस और ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। वेल, आपने देखा होगा कि हमारी बड़ी-बड़ी मशीनें होती हैं, जैसे मोटर्स हैं, या फिर आप देखें कि आपका ट्रांसफार्मर है, या ऐसी सारी मशीनें जो कि आयरन की या आयरन अलॉय से मिलकर के बनी होती हैं। ये सारी चीज़ों में भी धीरे-धीरे जंग लगना शुरू हो जाती है, तो वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाती। अगर वो रोटेटिंग वाली मोटर है या रोटेशन करने वाली कोई मशीन है तो उसमें रोटेशन प्रॉपर नहीं होगा। आपने फैंस में भी देखा होगा कभी किल किल की सी आवाज़ आने लगती है। आपने गेट्स के ओपनिंग में और क्लोजिंग में देखा होगा कि कभी-कभी आवाज़ आपको आना शुरू हो जाती है। तो ये सारी आवाज़ जो है वो बेसिकली रस्ट की वजह से होती हैं, या रस्ट की वजह से कभी-कभी आपकी जो मशीन है ना वो भी ख़राब हो सकती है। जो नॉर्मल अगर मोटर का एग्जांपल देखें तो मोटर भी धीरे धीरे खराब हो जाएगी, क्योंकि क्या है, मोटर कैसे बनी हुई है, मोटर बनी हुई है आपके आयरन से या फिर आयरन के किसी एलॉय से। तो वेल हर जगह पेंट कर दें ये पॉसिबल नहीं होता, कहीं कहीं हमें क्या लगाना पड़ता है, कहीं कहीं हमें ग्रीस और ऑयल लगाना पड़ता है जहाँ पर भी रोटेशन होना है, ठीक है। तो उस रोटेशन वाली जगह पर हम क्या करते हैं, हम समय समय पर ग्रीस और ऑयल लगाते हैं ताकि अगेन एक कोट बन जाए उस मटेरियल के ऊपर, उस मेटल के ऊपर, ताकि जो एक्सपोजर है उसका मॉइस्चर और ऑक्सीजन के साथ वो कम हो जाए, ठीक है। So iron and steel tools and machine parts for example are rubbed with grease और ऑयल टू प्रिवेंट कोरिजन। कोरिजन से बचाने के लिए, मतलब rusting से बचाने के लिए, कोरिजन से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, हम इसमें ग्रीस या फिर ऑयल की कोटिंग करते हैं। तो दूसरा तरीका याद रखिएगा, पहला तरीका था पेंट लगा देना और दूसरा तरीका ग्रीस और ऑयल लगा देना। तो जहां पर भी ऐसी कंडीशंस हैं कि हम पेंट नहीं कर सकते, हम वहां पर ग्रीस या फिर ऑयल लगा सकते हैं। Rusting of iron can be prevented by galvanization. Okay, so galvanization की प्रोसेस से भी हम rusting को बचा सकते हैं। Galvanizing protects articles exposed to the excess, ex, uh, excessive moisture such as roof sheet and pipelines against rusting. Galvanization is the technique of applying a thin layer of zinc to steel, uh, and iron to prevent the rust. ठीक है, गैल्वेनाइजेशन की प्रोसेस जैसा मैंने आपको बताया अभी, गैल्वेनाइजेशन की प्रोसेस में क्या किया जाता है, जो भी आपके स्टील है या फिर आयरन है या आयरन के जितने भी अलॉयज हैं उनके ऊपर अपन जिंक की लेयर लगा देते हैं। ये जो जिंक मटेरियल है ना, ये मॉइस्चर के साथ और ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट नहीं करता। रिएक्ट नहीं करने का मतलब ये है कि आपने अगर इसको किसी मेटल के ऊपर इसकी कोटिंग लगा दी, जिंक का मटेरियल लगा दिया, तो क्या होगा, उसमें डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नहीं हो पाएगा मॉइस्चर का और आपकी ह्यूमिडिटी का या ऑक्सीजन का। क्लियर? तो इससे क्या होगा, फिर रस्ट की जो प्रोसेस है वो नहीं हो पाएगी और हम स्टील को और हमारे आयरन्स को किससे बचा पाएंगे, rusting से। जनरली कहाँ की जाती है ये जो गैल्वेनाइजेशन की मेथड है, ये जो गैल्वेनाइजेशन मेथड है वो रूफ शीट्स में, जो आपके रूफ्स की शीट्स, छतों पर जो शीट लगाई होती है ना, उनके ऊपर लगा दी जाती है ताकि क्या कर सके हम, हमारी जो शीट्स हैं उनको प्रिवेंट कर सकें। क्लियर हुआ? तो थर्ड मेथड क्या थी, गैल्वेनाइजेशन की मेथड। आई होप सारी मेथड्स जो हैं वो आपको क्लियर हो रही हैं। और रस्ट से बचाने का तरीका क्या है, हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर दें। क्या कर दें, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अब आप सोचेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग वर्ड क्या होता है, तो बता देती हूं मैं। आपने अभी दो एक नए वर्ड सुने हैं, एक तो गैल्वेनाइजेशन मैंने आपको एक नया वर्ड बताया और दूसरा वर्ड क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा।
गैल्वेनाइजेशन मतलब जिंक का एक पूरा लेयर लगा देना। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है? एक प्रोसेस होती है जिसमें हम क्या करते हैं, दो मेटल्स को मिला देते हैं, मतलब दोनों की प्रॉपर्टीज मिल जाती हैं, ठीक है। जैसे अपन ने कॉपर को स्टील के साथ मिला दिया तो एक मेटल एलॉय बन गया, वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहलाता है। या फिर आप ये समझ सकते हो जब किसी मेटल के ऊपर परमानेंट एक ऐसा मेटल बना दिया जाए जिसमें किसी और मेटल की लेयर चढ़ी हो तो उसे हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं। इसका एग्जाम्पल कहाँ देखा होगा आपने? आपने देखा होगा आपके घर में, आपने देखा होगा कि कई पैन जो है वो ऊपर से स्टील के और नीचे से कॉपर के होते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि कॉपर जो है ना वो ज़्यादा अच्छा कंडक्टर होता है हीट का, तो जल्दी खाना पके इसलिए अपन क्या करते हैं उसमें कॉपर लगाने लगे हैं आजकल। अब ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग में क्या करते हैं अपन, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल की लेयर भी चढ़ा दी जाती है, या फिर अपन क्या करते हैं दोनों को मिक्स करके एक नया मेटल भी बना सकते हैं। तो वेल ऐसा कर देने से क्या होता है, ऐसा कर देने से ऐसा होता है कि मान लीजिए आयरन का पीस है, उसके ऊपर आपने किसी और मेटल को या फिर उसके साथ किसी और मेटल को मिला दिया या उसके ऊपर किसी की परत अगर चढ़ा दी तो क्या होगा, जो आपका डायरेक्ट एक्सपोजर है उसका मॉइस्चर के साथ और ऑक्सीजन के साथ वो नहीं होगा, मतलब उस पर डायरेक्टली ऑक्सीजन भी नहीं आएगी ना ही मॉइस्चर आएगा, और जो आपका मेटल है वो प्रोटेक्ट हो जाएगा। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्लेटिंग क्या होता है, ऐसी प्रोसेस जिसमें हम दो मेटल्स को मिला करके एक नया मेटल फॉर्म करते हैं, या फिर वो प्रोसेस जिसमें एक मेटल और दो मेटल, दूसरे मेटल को आपस में मिलाया जाता है, वो प्रोसेस इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहलाती है। सो एग्जाम्पल्स क्या हैं इसके? Non corroding metals including tin, nickel and chromium are electroplated on iron. अब आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से मटेरियल जो है या कौन-कौन से जो मेटल्स हैं वो हम आयरन के ऊपर जनरली चढ़ाते हैं। तो टिन, निकल या क्रोमियम, ठीक है, ये सभी हम क्या करते हैं, नॉन, नॉन कोरोडिंग, मतलब इनका कोरोजन नहीं होता, इसमें rusting नहीं होती है, ये टूटते नहीं हैं आसानी से, ठीक है। मतलब कि अगर आपने इसको सन के और मॉइस्चर और वाटर के एक्सपोजर में रख दिया तो ये कोराइड नहीं होंगे, कोरोजन इनका नहीं होता। तो ये जो आपके टिन, निकल और क्रोमियम है, इनको हम मेटल के साथ में, हमारे आयरन के साथ में लगा देते हैं। This technique not only keeps the goods from rusting but also improve their beauty, क्योंकि ये दिखने में बहुत शाइनी होता है ये सारा मटेरियल, तो इसलिए क्या होता है कि ब्यूटी भी इंक्रीज होती है और हम उसको rusting से भी बता, बचा देते हैं। तो जनरली इस तरीके के जो मेटल्स हैं वो कहाँ यूज़ होंगे, हमारी बाथरूम्स में। बाथरूम्स में क्योंकि ज़्यादातर पानी का यूज़ बाथरूम में ही किया जाता है, ठीक है, इसलिए बाथरूम फिटिंग्स में ऐसे इलेक्ट्रोप्लेटेड मेटल्स का यूज़ होता है, मतलब ऐसे मेटल जिसमें हमने एक और मेटल को मिला करके बनाया हो। और कहाँ पर होता है इसका यूज, तो व्हीकल के एलिमेंट में, such as bicycle, handle bars, car bumper and so on are the examples of chromium plated items. तो क्रोमियम प्लेटेड आइटम्स के अगर आप एग्जांपल देखो तो कहाँ कहाँ पर होते हैं, आपके बाइसिकल का हैंडल, कार के जो बम्पर्स होते हैं, वहाँ सभी क्या मिक्स, मिक्स क्या किया जाता है, वहाँ मिक्स किया जाता है आयरन के साथ में किसी और अलॉय को, जैसे कि टिन, निकल या क्रोमियम। जनरली हम क्या करते हैं कार के बम्पर्स के लिए, हम जनरली उसमें क्रोमियम प्लेटेड आयरन का यूज़ करते हैं। अब आप सोचेंगे कि भाई फाइबर बॉडी होना चाहिए, लेकिन जनरली क्या होता है, बम्पर जो है सबसे पहले आपका टकराता है एक्सीडेंट के दौरान, तो अगर उसकी स्ट्रेंथ अच्छी है तो फिर आपकी गाड़ी थोड़ी बच सकती है। तो इसलिए अपन क्या करते हैं, आयरन को इसमें मिलाते हैं, तो कि एक मेटल है वो जो कि स्ट्रॉन्ग रहेगा, आयरन में रस्ट ना लगे, जंग ना लगे, इसलिए फिर अपन ने उसमें क्रोमियम मिला दिया। क्लियर? तो भाई ये सारी मेथड्स थी जो कि क्या करती हैं, आपके मटेरियल को रस्ट से बचाती है। एक और एक मेथड है वो है rusting of iron can be prevented by allowing it to make stainless steel. अगर अपन स्टेनलेस स्टील में इसको कन्वर्ट कर दें तो स्टेनलेस स्टील जो होता है वो एक और मेथड से बनता है। तो ये मेथड हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन स्टेनलेस स्टील का एग्जाम्पल्स क्या क्या है, मतलब किस किस चीज़ को रस्ट से बचाने के लिए हम करते हैं, तो हमारे cooking utensils, scissors, medical equipment for example do not corrode. भाई इनका कोराइड, अगर ये सब कोरोजन हो गया मेडिकल इक्विपमेंट्स का तो जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएंगे और ये नुकसान भी पहुंचा सकते हैं ह्यूमन बॉडी को। तो इसलिए वहाँ पर स्टेनलेस स्टील को यूज़ किया जाता है। स्टेनलेस स्टील में भी कभी भी रस्ट की प्रॉब्लम नहीं होती है। क्लियर? सो ये सारे हमारे रस्ट के प्रिवेंशन थे। अब अपन देख लेते हैं कि रस्ट जो है वो सब एक, एक इसका एक एग्जाम्पल कि सबसे ज़्यादा रस्ट कहाँ पर प्रोड्यूस होती है। तो वेल आपने कई बार देखा होगा कि आपके सी एरिया में इस तरह से आपका शिप जो है वो जाती रहती है। शिप में सबसे ज़्यादा rusting की प्रॉब्लम होती है क्योंकि इसका जो लोअर पार्ट है ना वो आयरन का बना होता है। ठीक है, आयरन का या आयरन एलॉय का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। क्लियर? तो इस तरह से क्या होता है कि अगर इनको अपन ने सी वाटर में रख दिया तो इसमें रस्ट बहुत ज़्यादा जल्दी लगती है, क्योंकि एक तो आयरन का मटेरियल और दूसरा आपने उसको किस में डाल दिया है, सॉल्टी वाटर में। तो सॉल्ट तो बहुत ही जल्दी रस्ट को प्रोड्यूस करता है। So you know that the ships are made of iron and a part of them remains under water, on the part above water also. ठीक है, पानी के अंदर वाले पार्ट्स भी आयरन के बने होते हैं और ऊपर के जितने पार्ट्स हैं उसमें भी आयरन पार्टिकल्स को ही हम यूज़ करते हैं। तो अब क्योंकि ये जनरली कहाँ रहता है, सी एरिया में रहता है, तो आसपास मॉइस्चर भी रहता है, तो सबसे ज़्यादा जो दिक्कत होती है शिप्स के साथ में होती है, क्योंकि इसमें सॉल्ट कंटेंट ऑफ वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इसमें जंग बहुत ज़्यादा लगती है। तो भाई जब भी अपन शिप पे अगर आप जाओ, उन लोगों से बात करो, तो आप देखते हो कि थोड़ी थोड़ी देर में जाकर के वो शिप पे से पानी को हटाते रहते हैं, क्योंकि यही एक तरीका है। बाकी अपन जितने भी कोटिंग है वो तो करते ही हैं, लेकिन जो और तरीके हैं कि भाई इस, उसके एरिया को सुखा के रखो, जहाँ पर भी पानी है उसको हटाते रहो। आप देखिए वो वॉश करते ही रहते हैं ताकि क्या कर सके, ताकि इस रस्ट से शिप को बचा सकें। The salt water make the process of rust formation faster, क्योंकि सॉल्ट वाटर जो है वो बहुत जल्दी फॉर्मेशन बनाता है रस्ट का। Therefore ship suffer a lot of damage from the rusting in spite of being painted. Paint कर दो या कुछ भी कर दो, लेकिन सॉल्ट के अंदर ही है ना, तो सॉल्ट तो रस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है, इसलिए ये पेंटेड रखना उसको ज़रूरी है और टाइम टाइम पे वो लोग पेंट करते रहते हैं। So much so that a fraction of ship's iron has to be replaced every year. और आप देखेंगे कि भाई शिप का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा होता है। क्यों ज़्यादा होता है? क्योंकि इनमें रस्ट की कंडीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये एक एग्जाम्पल है किस चीज़ का, शिप का। आप, आपको मैंने यहाँ पे डिस्कशन किया कि सॉल्टी वाटर में मैंने आपको बताया था कि रस्ट बहुत ज़्यादा लगती है, तो कैसे लगती है, तो आप एग्जाम्पल्स याद रखिएगा। शिप का, शिप में रस्ट की प्रॉब्लम बहुत होती है, इस वजह से हर साल उनका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा आता है। तो वेल, आज के इस लेक्चर में मैंने आपको रस्ट के बारे में बताया और उसकी प्रिवेंशन की टेक्निक बताई। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है। अगर आपने पुराने कुछ वीडियोस नहीं देखे हैं और कोई और चैप्टर पढ़ना चाहते हैं तो आप वो भी देख सकते हैं। तो कहाँ से देखेंगे, W W dot magnet brains dot com पर जाना है, क्लास को सिलेक्ट करना है। क्लास को सिलेक्ट करते साथ ही आपको एक और स्क्रीन दिखेगी कुछ इस तरह से, जहाँ पे हर सब्जेक्ट के आपको फोल्डर्स दिखेंगे। जब सब्जेक्ट पर क्लिक करिए तो आपको क्या दिखेगा, आपको चैप्टर वाइज यहाँ पर टॉपिक्स दिखना शुरू हो जाएंगे। आपको सिर्फ टॉपिक पर क्लिक करना है, क्लिक करते साथ ही वीडियो दिखेगा, वीडियो को देखिए, पूरा जरूर देखिए, तभी टॉपिक क्लियर होगा। लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ भी जो किसी और क्लास में है, क्योंकि हम दे रहे हैं 100% free classes from kindergarten to class 12th। Channel को सब्सक्राइब करें ताकि रिसेंट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वेल, मिलती हूं मैं नेक्स्ट क्लास में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.